Standing at the top of the hill, at the top of सही लिखा हुआ, standing at the top of the hill. जब जब आपका कोई सेंटेंस वी फोर से शुरू रहे, जब जब कोई सेंटेंस आपका वी फोर से शुरू रहे तो कंफर्म वो सेंटेंस आपका पार्टिसिपल कहलाएगा। जब जब कोई सेंटेंस वी फोर से शुरू रहे तो वो सेंटेंस पार्टिसिपल, और पार्टिसिपल वाले वाक्यों में सब्जेक्ट हमेशा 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 एक होनी चाहिए। तो यहाँ कह रहा है कि standing at the top of the hill, पहाड़ की चोटी पर खड़ा रहकर, the houses below were hardly visible, the houses below, नीचे जितने घर है, जैसे देखो ये पहाड़ हो गया, तो पहाड़ की चोटी पर खड़ा होकर नीचे जो घर बना हुआ है, नीचे जितना झोपड़ी बना हुआ है, इसको देखता है तो विजिबल नहीं दिखता है, अच्छे से नहीं दिखता है। इसका मतलब हुआ कि पहाड़ पर चोटी पर चढ़ने वाला कोई पर्सन, यहाँ अगला सब्जेक्ट लिखा द हाउसेस बिलो, इस सेंटेंस का सब्जेक्ट द हाउसेस बिलो है, इसलिए दोनों सेंटेंस का सब्जेक्ट मैच नहीं कर रहा। जब सेंटेंस पार्टिसिपल हो और सेंटेंस वी फोर से शुरू हो तो पार्टिसिपल, और पार्टिसिपल वाले वाले वाक्यों में सेंटेंस में सब्जेक्ट हमेशा सेम होनी चाहिए। जब ऐसी स्थिति सिचुएशन डिफरेंट डिफरेंट आ जाए तो इसका एक तरीका है हम लोग को बनाने का, सेंटेंस को पैसिव कर देने का। तो सेंटेंस तो पैसिव होगा नहीं क्योंकि मेन वर्ब है ही नहीं लिखा हुआ। तो ऐसा करो ना, इसको ए नंबर क्वेश्चन बनावो और स्टैंडिंग एट के स्थान पर लिख दो while, while he, he या she, he was standing, he was standing at the top of, option एक में बना देंगे he was standing at the top of, he was standing at the top of, he was standing at the top of. Clear हो गया? While he was standing at the top of the hill, जब वो पहाड़ के चोटी पर खड़ा था तब नीचे जितने घर था उसे विजिबल नहीं दिखाई दिया, सदृश नहीं दिखाई दिया। बढ़िया गया, while he was standing हो जाएगा। तो वाइल वाले में सब्जेक्ट एक रहे चाहे दो रहे कोई फर्क नहीं पड़ता है, वाइल वाले में सब्जेक्ट एक रहे चाहे दो रहे उससे फर्क नहीं पड़ता है। इसका मतलब फिर पार्टिसिपल का नियम खत्म हो जाता है। तो कंजक्शन से हम लोग रीराइट कर लेते हैं, चौबीस का आंसर एक हो जाएगा।